नमस्कार, मैं नाज़मिन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS. seema haider का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। seema haider की चर्चा करें तो पाकिस्तान से भारत में आई हैं, लेकिन यूपी एटीएस की टीम ने जब से जांच की है और जांच में कई सबूत यहां पर पेश किए हैं, उसके बाद यहां पर seema haider मुश्किलों में दिखाई दे रही हैं, परेशान नजर आ रही हैं, उनके घर के हालात ठीक नहीं नजर आ रहे हैं। सचिन मीणा की बात करें तो वो दुख दुखाई दुखी नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में देखा जाए तो ये बातें सामने आ रही थी कि सीमा की वजह से सचिन यहाँ पर परेशान हो चुके हैं। मीडिया से तो परेशान हैं ही, लेकिन जो एक एक करके सीमा को लेकर जो खुलासे हुए हैं, इस खुलासे के बाद यहाँ पर मुश्किलें और बढ़ गई हैं। इसी बीच यहाँ पर यह कहा जा रहा था कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस पूरे मामले पर संज्ञान कब लेंगे, जब ये मामला जासूसी से जुड़ जाता है, जब ये मामला ये देखा जा रहा है कि सीमा किसी अलग इरादे से आई है, ना कि यहाँ पर अपने प्यार की बदौलत आई है। तो ये जब सारी चीज़ें यहाँ पर आती हैं तो मामला ये देखा जाता है कि जब पुलवामा हमला होता है या जब कोई आतंकवादी गतिविधियां अंजाम हमारे देश में देखी जाती हैं, तब यहाँ पर हमारी सरकार की लापरवाही साफ तौर पर नजर आती है। तो ऐसे में नरेंद्र मोदी पर सवाल दागे गए कि इस पूरे मामले पर उनको चुप्पी तोड़नी चाहिए थी। इसी के साथ साथ ये मामला यूपी में देखा जा रहा था तो यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर भी सवाल खड़े हुए थे कि वो इस पूरे मामले पर संज्ञान क्यों नहीं लेते हैं, कानून व्यवस्था का हवाला देते हुए नजर आते हैं लेकिन वो बयान नहीं देते हैं। तो ऐसे में अब यहाँ पर seema haider को लेकर योगी आदित्यनाथ ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। उनसे ये पूछा गया कि क्या seema haider का जो ये मामला देखा जा रहा है ये लव जिहाद से जोड़कर देखा जा रहा है, क्या सचिन जो सीमा को पाकिस्तान से लेकर आए ये कोई लव जिहाद है? तो इस पूरे मामले पर यहाँ पर योगी आदित्यनाथ कहते हुए नजर आते हैं कि सरकारी एजेंसियां यहाँ पर जांच कर रही हैं, जांच में जो कुछ भी निकलकर सामने आएगा उसके तहत यहाँ पर कार्यवाही की जाएगी। यहाँ पर वाकई अगर सीमा के खिलाफ कुछ नहीं निकलता है तो यहाँ पर उनकी नागरिकता को लेकर मुद्दा उठेगा, अगर कुछ यहाँ पर मामला निकलता है तो गिरफ्तारी और सीधे तौर पर वापस पाकिस्तान भेजने की बात कही जाएगी। लेकिन सीधे तौर पर योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि सरकारी एजेंसियां, यानी कि यहाँ पर अब सरकारी कामकाज देखा जा रहा है, यूपी एटीएस की टीम ने जांच किया, उसके बाद भी जांच यहाँ पर देखी जा रही है, उसके बाद ही हम कुछ कहते हुए नजर आएंगे। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय कि क्या वाकई जैसे योगी आदित्यनाथ ने कहा, क्या वाकई यहाँ पर सही बैठता है कि हमें इंतजार करना चाहिए, हमें जांच के रूप में देखना चाहिए? अभी तक जो सारी चीज़ें निकलकर सामने आई हैं क्या इससे साबित नहीं होता है? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।